Hello everyone, my name is Anish Singh Thakur. आपने वीडियो की टैगलाइन देखी होगी, life changing video for traders. So क्या मैं ये बढ़ा चढ़ा करके वीडियो का टाइटल या थंबनेल पर मैंने नाम डाल दिया है? बिल्कुल नहीं, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ना मैं अब मेरे, आपको मालूम है मेरे मिलियन सब्सक्राइबर से ज़्यादा यूट्यूब में है, Instagram पे मैं काफ़ी ज़्यादा मेरे को लोग फॉलो करते हैं, मेरे को ना बहुत सारे अच्छे अच्छे मैसेजेस आते हैं कि ना कि मैं, आपने मेरी लाइफ बदल दी, आपने मेरा टेक्निकल सुधार दिया, आपने मेरी साइकोलॉजी सुधार दी। बट एक डाउन साइड भी है कि मुझे ना लोग अपनी प्रॉब्लम भी शेयर करते हैं as a big brother, as a friend, अपनी प्रॉब्लम। तो कई मैसेजेस आते लग, आते हैं मेरे को कि सर मैंने अपनी कॉलेज की फीस डुबा दी, मैं अपने पैसा, पापा का पैसा डुबा दिया, मैंने ये खर्च कर दिया, मैंने लाइफ सेविंग उड़ा दी, मैंने लोन लेके पैसा खर्च कर दिया, और बहुत डिप्रेशन में रहते हैं लोग और मुझे मैसेज करते कि अब मैं सुसाइड कर लूंगा, अब मैं नहीं रह सकता, और बड़े परेशान रहते हैं। मैं ट्राई करता हूं उनको होप देने का कि देखो ऐसे कुछ नहीं होता, you have to fight the situation whatever it is. But अब मेरा फर्ज बनता है कि ये वीडियो बनाऊं जो लिटरली अगर आप इस तरीके की सिचुएशन में हो या आ सकते हो, अगर अपना ही ट्रेडर हो तो कैसे अवॉइड करें। मैं आपको बताता हूं, इस वीडियो में लिटरली आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी अगर सीरियसली इस वीडियो को देखोगे तो। तो मैं ऐसा बंदा नहीं हूं आके बस मैं प्रॉब्लम बता दूं कि प्रॉब्लम क्या है और सॉल्यूशन ना बताऊं। मैं आपको इस वीडियो में सॉल्यूशन भी दे के जाऊंगा। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको वीडियो ध्यान से देखना पड़ेगा। तो चलो ये वीडियो शुरू करते हैं। तो हम पहले बात करेंगे प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम क्या है, जेन्युइनली लोगों को लग रहा है कि they are doing trading but they are purely gambling. अब आप बोलेंगे नहीं नहीं मैं तो trading करता हूं, मेरे को टेक्निकल आता है। भाई टेक्निकल से अकेले कुछ भी नहीं होता। You have to understand there are two more quadrants, like there are three more, but at least आपको समझना पड़ेगा एक रिस्क मैनेजमेंट या मनी मैनेजमेंट और साइकोलॉजी, यानी कि आपके trading रूल्स। ये दो क्वाड्रेंट होते हैं, मैं ऐसे नहीं समझाऊंगा, सिंपल वर्ड्स में बात करते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। जब तक कि एक ट्रेडर ये दो चीजें नहीं छोड़ेगा, मैं आईपैड पे लाता हूं, कौन सी दो चीजें? सबसे पहला तो पहला बात, कई बार हम लोग ट्रेड लेते हैं और हम इतने कॉन्फिडेंट होते हैं कि भाई इतना प्यारा डबल टॉप या ट्रिपल टॉप बना है, नेकलाइन टूट गई है, मैंने यहाँ पे ट्रेड शॉर्ट किया हुआ है, लोग बोलते हैं ये तो परफेक्ट है, ये तो trading है, ये तो गैम्बलिंग नहीं है, और अपना एक ट्रेड ले लेते हैं। बट वो ना यहाँ पे एसएल के बारे में सोचते ही नहीं है। ऑब्वियस सी बात है, सबको पता है एसएल यहाँ पे है, उनको भी पता है, लेकिन जैसे ही मार्केट यहाँ पे एब्रप्टली, क्योंकि जैसे ट्रेंड स्ट्रांग था, जैसे रिसेंटली आपने देखा होगा पिछले 15-20 दिन में ट्रेंड बहुत स्ट्रांग था, ऊपर जाते जाते अगर ये ब्रेकआउट यहाँ पे आता है, लोग यहाँ पे अपना लॉस नहीं बुक कर रहे। A lot of you are not booking your loss over here. इससे क्या हो रहा है? इससे ये हो रहा है कि you are having a hope कि यार ये कभी ना कभी तो नीचे आएगा ना, और आपका एक शॉर्ट टर्म इंट्राडे ट्रेड बन जाता है, स्विंग ट्रेड, जिसको आप होल्ड करते करते थक जाते हो जब तक कि आपका अकाउंट नहीं ब्लो हो जाता।
तो ये है पहली गलती, trading विदाउट एसएल। जब तक आप ये बंद नहीं करोगे तब तक कुछ भी नहीं हो सकता। तो पहला काम यहां पे बंद करना पड़ेगा, we have to stop trading without stop loss, the first and the most important reason. हमें यहाँ पे पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट जो प्रॉब्लम लोग फेस कर रहे हैं, position sizing. Position sizing equity वालों को उतना हर्ट नहीं कर रहा है। जितने भी ट्रेडर्स यहां पे चाहे क्रिप्टो कर रहे हैं, forex कर रहे हैं या ऑप्शन trading कर रहे हैं, ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं, क्रिप्टो trading कर रहे हैं, डाल दो हंड्रेड एक्स लेवरेज, क्या फर्क पड़ता है, फिफ्टी एक्स डाल दो, लॉस हो गया तो हंड्रेड एक्स डाल दो। Forex trading कर रहे हैं, हजार डॉलर का अकाउंट है, चार लॉट साइज से ट्रेड कर दिए। ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं, तीन लाख रुपए था, तीन लाख रुपए पूरे यूज कर डाले। जहां आपने ट्रेड लिया, और वही पहला रूल दोहराना कि आपको उम्मीद ही नहीं है, आपको लगा कि मार्केट यहां पे ट्रिपल टॉप बना करके सीधे के सीधे नीचे जाएगा, नीचे छोड़ो, जैसे ही आपके सामने एक ग्रीन कैंडल बनती है, यहां हंड्रेड एक्स क्रिप्टो के कारण आपका पचास परसेंट अकाउंट खत्म हो जाता है। You can not breathe, आपको सांस लेते नहीं बन रहा। Forex में चार लॉट लिया था, सीधे के सीधे मार्जिन कॉल या सीधे सीधे ट्रेड ही कट गया, सत्तर परसेंट उड़ गया अकाउंट का। ऑप्शन तीन लाख अकाउंट का था, दो लाख का लॉस दिखा रहा है सर एक बड़ी रेड ग्रीन कैंडल में। अब क्या करें? तो अब क्या करें? अब अगेन होप कि उम्मीद करते हैं बदल जाएगा और पूरा का पूरा होल्ड कर लेते हैं और फिर अकाउंट ब्लो हो जाता है। तो देखो, मैंने जो बात बताई भले कड़वी है या गंदी है, बट ये सबसे ज्यादा बड़ा रीजन है लोगों के साथ ऐसा होता है। मुझे कैसे पता, मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ है जब मैंने अपना करियर स्टार्ट किया है, जस्ट ये सोच के कि मैं स्मार्ट हूं, मैं अलग हूं, मैं कुछ अलग कर दिखाऊंगा, मेरे को टेक्निकल आता है, मेरे को पता है triple top, double top, inverted head and shoulder, breakout, Fibonacci, दुनियादारी। जितने लोग टेक्निकल सीख के सोच रहे हैं काम हो जाएगा, नहीं होगा। Until you are using these two quadrants there is nothing you can do. तो अब क्या करते हैं, अब हम लोग ने देखो प्रॉब्लम सॉल्व करने के पहले प्रॉब्लम क्या है उसके बारे में पता होना चाहिए। तो I think हम लोग अभी तक ये चीज कंफर्म कर चुके हैं कि हमारी प्रॉब्लम्स क्या थी। पहली, बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना आज के बाद हमें बंद करना पड़ेगा, ये सबसे बड़ा रीजन है गैम्बलिंग करने का। दूसरा, पोजीशन साइजिंग का मेथड ही नहीं है भाई। equity वालों कांग्रेचुलेशंस, आपको कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो ऑप्शन बाइंग कर रहा है, ऑप्शन सेलिंग वालों को भी उतनी दिक्कत नहीं है, आप अगर हेज करके स्टॉप लॉस लगा करके करते हो तो। लेकिन जो Forex करता है, क्रिप्टो करता है, ऑप्शन बाइंग करता है, आप लोग के लिए बहुत बड़ी वार्निंग है। ये दो तीन दो चीजें बंद करिए, तो फिर हम कहेंगे कि you are doing trading not gambling. Now solution, now let's come to the solution part. अब मैं आपको एक ऐसी चीज बताने वाला हूं जो बहुत ज्यादा मतलब इफेक्टिव है, लेकिन उसके लिए जो इसको अप्लाई करेगा, तो मैं आप, अब आपके लिए सॉल्यूशन लगाता हूं। सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन है स्ट्रैटेजी। अब देखो, स्ट्रैटेजी मतलब टेक्निकल स्ट्रैटेजी आप कुछ भी यूज करो, मैंने बहुत सारी दी हुई है। मैंने वीवैप वाली स्ट्रैटेजी दी हुई है, उसे यूज कर लो। मैंने बैंक निफ्टी की सुपर ट्रेंड प्लस ईएमए वाली स्ट्रैटेजी दी है, वो यूज कर लो। मैंने 50 मूविंग एवरेज वाली स्ट्रैटेजी दी है, 200 मूविंग एवरेज वाली स्ट्रैटेजी, वो यूज कर लो। मैंने 1 मिलियन सब्सक्राइबर वाली स्ट्रैटेजी दी है, मैंने एक प्राइस एक्शन स्ट्रैटेजी दी है। स्ट्रैटेजी आप कोई भी चूज कर लो, स्ट्रैटेजी से कोई प्रॉब्लम नहीं है। Strategy you can take any one.
अब जो रियल स्ट्रैटेजी सॉल्यूशन मैं आपको देने वाला हूं उस पे आते हैं। मैं रियल सॉल्यूशन देने वाला हूं पोजीशन साइजिंग मेथड पे। तो एक काम करते हैं, हम ना कुछ सिनेरियोज बनाते हैं कि हमारे लाइफ में, trading के लाइफ में क्या-क्या होता है। तो ना मैं यहाँ पे कुछ सिनेरियोज बना रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे दो, एक दो पिक्चर बना दी। एक पिक्चर में क्या होता है, मार्केट ने ब्रेकआउट दिया तो मैंने यहाँ पे बाय कर लिया। जैसे बाय किया, अरे गजब हो गया, मार्केट स्ट्रेट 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 सीधे मेरे को टारगेट हिट करा दिया। वाओ, ऐसा होता है, बहुत कभी-कभी होता है टारगेट का डायरेक्ट हिट होना। लेकिन दूसरी सिचुएशन में क्या देखा, मार्केट ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट दिया और डायरेक्टली मार्केट सीधे के सीधे मेरा जो स्टॉप लॉस लेवल था, लेट से ये मेरा स्टॉप लॉस लेवल था, मेरा स्टॉप लॉस लेवल को हिट कर गया और मेरा लॉस हो गया। तो पहले केस में क्या होता है, पहले केस में होता है डायरेक्ट टारगेट और दूसरे केस में होता है डायरेक्ट एसएल, ठीक है। ये दो केस आप आई होप समझ गए होंगे। अच्छा, अब मैं आपको दो केस और बताना चाहता हूं। फिर एक केस होता, दो केस होते हैं जिसमें, जिसको मैं बोलूंगा ट्रिकी। ट्रिकी मतलब कि अब मार्केट यहां पे आता है, ब्रेकआउट देता है, ओके, ब्रेकआउट देता है, आप यहां पे एंटर करते हैं, आप यहां पे बाय इनिशिएट करते हैं और ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट ऊपर जाता है और ट्रिक खेलता है, नीचे आता है, आपको डराता है, आपका प्रॉफिट लेके जाता है, डराता है, परेशान करता है और फिर ब्रेकआउट देके टारगेट हिट करता है। ध्यान है आपको, ऐसा आपके साथ होता है, ऐसा ज्यादातर होता है, इसीलिए तो लोग होल्ड नहीं कर पाते ना विंग ट्रेड। या क्या होता है, मार्केट यहां पे ब्रेकआउट देता है, जैसे ही मार्केट यहां पे ब्रेकआउट देता है, मार्केट यहां से फिर परेशान करता है, ट्रिकी खेलता है, ट्रिक खेलता है, ट्रिक खेलता है, वेट कराता है और फिर एक रेंज ब्रेकआउट करके फिर आपको टारगेट दे देता है। तो यार देखो, चार एग्जाम्पल हो गए, आई थिंक ये चार एग्जाम्पल हैं। और तो ये चारों एग्जाम्पल में अब मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं। देखो, सबसे ज्यादा यहां पे क्या होता है आपके साथ, देखो सबसे ज्यादा तो लोग बोलेंगे सर मेरा डायरेक्ट एसएल हिट हो जाता है, ट्रेड लिया एसएल हिट हो गया। सबसे कम क्या होता है, ये वाला डायरेक्ट हिट हो जाए टारगेट, और ये वाला भी बहुत होता है। कौन सा वाला? The tricky one, the tricky part is also there. So अब मेरे पास क्या, मैं आपको एक सॉल्यूशन प्रोवाइड करता हूं, हम आज के बाद यूज करेंगे जैसे Livermore, the world's greatest trader, उसकी स्ट्रैटेजी, उसकी स्ट्रैटेजी है प्रोबिंग एंड पिरामिडिंग। क्या होता है ये? ये मैंने आपको ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, ये मैंने आपके साथ ऑलरेडी एक प्रॉपर वीडियो बना के शेयर किया हुआ है, प्रोबिंग एंड पिरामिडिंग। ये क्या होता है? प्रोबिंग एंड पिरामिडिंग मतलब कभी भी कोई ट्रेड होगा तो हम पहले प्रोब्स भेजेंगे। प्रोब मतलब एक हल्का सा एंटर करेंगे और अगर वो हमारे डायरेक्शन में चलेगा तो हम और क्वांटिटी ऐड करेंगे, अदरवाइज हम उसको छोड़ देंगे। क्या बोला मैंने? आई होप आपको समझ में आया होगा। हम पहले प्रोबिंग करेंगे, यानी कि एक छोटा सा ट्रेड भेजेंगे और अगर वो फेल हो गया तो हम उस लॉस को एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन अगर वो सक्सेसफुल हो गया और हमको मौका देता तो घुसेंगे। तो अब ये किस तरीके से लगाना है मैं आपको बताता हूं। हम जैसे लिवरमोर तो बहुत लंबी प्रोबिंग करते थे क्योंकि लंबे पोजिशनल ट्रेडर थे, हम इंट्राडे या शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेडर, हम 50% और 50% ऐसी प्रोबिंग टेक्निक यूज करने वाले हैं।
इसका मतलब क्या है, हम अगर एक लाख रुपए से ट्रेड करते थे तो हम एक लाख रुपए से ही ट्रेड करेंगे, बट हम अपनी पहली पोजीशन पचास हजार रुपए से लेंगे। नहीं सर लेकिन मजा नहीं, देखो, रुको, मैं आपको पूरा का पूरा एक सिस्टम दिखाता हूं। अब देखो fifty percent then fifty percent guys, okay. तो अगर मेरा डायरेक्ट टारगेट हिट होता है तो how much money am I making? Can I, अच्छा नहीं, मेरा सबसे ज्यादा डायरेक्ट लॉस होता है तो how much loss am I making? Can I say that I will be somewhere around making small loss, correct? क्योंकि मेरा अगर पांच हजार का लॉस होता तो मेरा पांच हजार का नहीं, मेरा ढाई हजार का लॉस हुआ, मैंने अपना लॉस कम कर लिया, मुबारक हो। लेकिन सर प्रॉफिट भी कम हुआ, रुको अभी देखो यहां पे स्मॉल लॉस हुआ आपका, ठीक है, ओके, जो कि केस सबसे ज्यादा बार होता है, तो हमने अपने लॉस कम किए। अगला केस देखते हैं, यहां पे अगर प्रॉफिट होगा तो क्या होगा, क्या यहां पे मीडियम प्रॉफिट होगा? मीडियम प्रॉफिट मतलब क्योंकि अपन ने बस one is to one point five लिया या वन इज टू टू लिया, उसके नीचे तो trading बोलते भी नहीं है, तो वन इज टू फाइव के वन is to one point five या वन इज टू टू के कारण मेरा लॉस तो छोटा है बट प्रॉफिट बहुत बड़ा नहीं, मीडियम है, मैं ठीक ठाक पैसा कमा रहा हूं। कौन से दिन? जिस दिन डायरेक्ट टारगेट हिट हो गया। ऐसा दिन कभी कभी आता है गाइस, हफ्ते में एक बार आ गया, ठीक है कोई बात नहीं। लेकिन जो सबसे ज्यादा उसके बाद आता है ट्रिकी का दिन, जिस दिन मार्केट ट्रिक करता है, जिस दिन आप होल्ड नहीं कर पाते, जिस दिन आप बाय करते हो डर के मारे एग्जिट कर देते हो। क्यों? क्योंकि आपके मन में ना, आप एग्जिट क्यों करते हो? फियर और ग्रीड दोनों फैक्टर काम करता है। जब रेड होता है आपका अकाउंट यानी कि तो आप फियर में रहते हो, लेकिन जब ग्रीन होता है आपका अकाउंट तो आप ग्रीड में आ जाते हो। जैसे ही ऊपर जाता है ना मार्केट यहां से, तो आपको लगता है ये प्रॉफिट कहीं चला ना जाए और you want to take that profit off the table, और उस चक्कर में you can not hold the winner. तो यहां पे आप क्या करेंगे, यहां पे आप अपना ट्रेड हाफ क्वांटिटी सेंटर करेंगे, ठीक है। और ये ट्रिक खेलेगा, ट्रिक खेलेगा, नीचे आ रहा है आने दो, हिट हुआ तो स्मॉल लॉस होगा, लेकिन ये अचानक से बुलिश मोमेंटम देता है और यहां पे एक बार और आपको बुलिश बायस देता है। आप अपनी 50% क्वांटिटी यहां डालेंगे, इससे क्या होगा, यहां पे हमको क्या होगा, big profit, if I am not wrong. यहां पे हमें एक बड़ा प्रॉफिट होगा क्योंकि हमने ये पोजीशन साइजिंग फॉर्मूला अपनाया, ठीक है। दूसरी बात, यहां पे क्या होगा, जैसे ही एक वापस से ब्रेकआउट चालू होगा हम वापस डालेंगे तो क्या होगा, अगेन बिग प्रॉफिट। और जैसे ही हम ये, ये नया वाला ट्रेड डालेंगे, we have to trail our stop loss, तो यहां से अपन को उसको इस पॉइंट पे डालना पड़ेगा, यहां से अपन को उसको इस पॉइंट पे डालना पड़ेगा कि अगर पांचवा केस हुआ इन चारों को छोड़ के कि यहां के भी धोखा दे दिया तो आपका ब्रेक इवन पे ट्रेड कट जाए। तो गाइज आपके पास क्या मिला? तो अगर मैं अब आपको लॉ ऑफ रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन, जो कि trading का एक बहुत बड़ा लॉ है, जो कहता है कि आपके विन और लूजेस आपके कैलेंडर में लेट से या आपके आने वाले एक, पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पच्चीस, अगर एक दो तीन, पच्चीस ट्रेड्स है आने वाले, आने वाले एक डेढ़ महीने के अंदर, तो आपको नहीं पता you know कि किसमें किसमें आपको प्रॉफिट होना है, किसमें किसमें आपको लॉस होना है। लेकिन अगर आप उस लॉस और प्रॉफिट का नंबर यानी कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से मैनेज कर पाए तो आप एक बहुत अच्छे ट्रेडर बन सकते हैं। बोलने का मतलब है, एक मिनट मैं पूरा इसको ऐसे कर देता हूं, भर देता हूं। अब देखो, अब ये क्या है, आपका कैलेंडर है। अब लॉस हुआ तो कैसा लॉस था, स्मॉल था। प्रॉफिट हुआ तो क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ तो कैसा था, लॉस हुआ तो कैसा था? स्मॉल। प्रॉफिट हुआ तो सर मीडियम था, सर बिग था, सर मीडियम था, बिग। लॉस हुआ तो सर स्मॉल था, क्योंकि डायरेक्टली हिट हो गया ना, या फिर ब्रेक इवन था क्योंकि केस, या क्या था, स्मॉल था। लेकिन अगर यहां पे बिग रहा या मीडियम रहा तो एक्चुअली ओवरऑल देखो, हर किसी को लाइफ में यही चाहिए trading की दुनिया में कि हम ओवरऑल यहाँ पे बड़ा पैसा ओवरऑल बना लें। तो अगर अपन को ओवरऑल बड़ा पैसा बनाना है तो आई होप ये जो आईपैड में मैंने आपको इतनी लंबी कहानी सुनाई, आपको लगा होगा anish आएगा, चार्ट खोलेगा, चार चीजें दिखाएगा, यहाँ एंट्री करो, यहाँ एग्जिट करो। वो तो मैं करता ही हूँ हर सैटरडे संडे यार, वो तो मैं मार्केट एनालिसिस वीडियो बनाता ही हूँ आपके लिए। लेकिन ये मेरे को बनाना बहुत जरूरी था फॉर द पीपल जो नए हैं फील्ड में, इनफैक्ट जो एक्सपीरियंस ले चुके बट उनको अपने से निकलते नहीं बन रहा इस प्रॉब्लम से। मेरी एक बार बात मान के देखो, before you quit the market, before you feel bad about, before you declare this is gambling, why don't you start trading? Why don't you follow this probing and pyramiding technique which was used by one of the world's greatest traders, Jesse Livermore? मैंने वीडियो बनाया था उनके ऊपर, बहुत डिटेल में बताया है। तो मैं जानता हूं आप सब लोग अग्री करेंगे और आप सब लोग इस चीज को वीडियो देख के बोलेंगे हम करेंगे, और जितने लोग करेंगे प्लीज कमेंट करके बताइए are you doing this with me और नॉट। अगर आप कमेंट करेंगे और आप बोलेंगे करूंगा लेकिन असली में नहीं करेंगे तो दैट इज अ प्रॉब्लम। आपके थॉट्स और आपके एक्शंस का जो ब्रिज है ना, उसको आपको फिल करना है, वो कोई और आके नहीं करेगा। तो मैं चाहता हूं कि सब लोग अभी ना इसके बाद अपनी एक कॉपी बनाएं और अपना कैपिटल कितना लिखें, और एक बार उस कैपिटल को डिवाइड करें टू से, और अपने प्रीवियस जो ट्रेड्स थे, आई थिंक आपके डीमैट अकाउंट में आपको सारे ट्रेड का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, या एटलीस्ट चलो पिछले चार पांच ट्रेड तो याद होंगे, उसमें ये अप्लाई करके देखिए। अगर मैं यहां पे एक ही बार क्वांटिटी डालता तो कितने का लॉस होता, क्या होता? यू विल बी सरप्राइज्ड कि आपका जो रिजल्ट है बहुत ज्यादा अलग हो सकता है। मेरे को मालूम है ऐसा वीडियो आपने शायद ही देखा होगा पूरे यूट्यूब में अबाउट trading, क्योंकि इस तरीके की बात कोई आके ओपनली करता ही नहीं। No one shares their strategy, but this is a strategy, you know, step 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 पे जाके प्रोब करके पिरामिडिंग करना, ये मेरे हिसाब से बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी है। एंड आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर देना वीडियो और बताना आपको और किन टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बनाना है। तो आई होप ये वीडियो आपके लाइफ में सिर्फ एक एंटरटेनमेंट का पार्ट बन के ना रहे, बट एक रियल लाइफ में एक वैल्यू ऐड करने वाला वीडियो रहे और आपको सच में अच्छा लगे। और इस वीडियो को देखने के बाद सीरियसली आपको याद आए कि आज तक जितने भी लॉसेस किए हैं वो जा चुके हैं, they will not come back. आप कुछ भी कर लें, क्या वो वापस आ सकते? नहीं आ सकते। But you and me as a trader we know, हमारे लिए मूड सबसे अच्छा, मूड सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है। तो चलो दुखी होने के तो सौ मतलब पॉइंट्स हैं, खुश होने का एक पॉइंट है कि चलो मेरे को एक एक्स्ट्रा टेक्निक मिली, प्रोबिंग एंड पिरामिडिंग, मैं इसको अप्लाई करके देखता हूं। आने वाले चार महीने में बोलता हूं आप सब लोगों, मैंने आज मेरे स्टूडेंट्स के साथ बहुत लंबा सेशन किया तो मेरे को याद है, मैंने उनको भी बोला हम आने वाला चार महीने आप लोग सब लोग छोड़ दो ये साल का, किस चीज के लिए? No, no money recovery, no new money to be made, no focusing on the money, only focusing on the process for next four month. एक जनवरी दो हज़ार तेईस से बहुत तगड़ा पैसा कमाना चालू करना, अगर वो तभी पॉसिबल है जब इस माइंड को शेप दे पाओगे वैसा, ठीक है। तो चलो बात अच्छी लगी तो बता देना कैसा लगा ये वीडियो। और ये वीडियो मैंने बहुत मतलब एकदम दिल से बनाया है और स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर किया मैंने, मेरे सारे booming bulls ट्रेडर्स के साथ, उनको भी बोला कि यूट्यूब पे भी मैं पक्का बनाऊंगा ये वीडियो। तो ठीक है, चलो अब मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। Till the time, all the very best you, thank you so much.